हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock Market Classes इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो हर हफ्ते आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट देखने के लिए मिल जाएंगे। सो दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है एंड वो टॉपिक है दोस्तों, Stock Market फिलहाल डाउन जाते हुए देखने को मिल रहा है। Stock Market फिलहाल हम लोग को CRASH होते हुए देखने को मिल रहा है, लगातार नीचे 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 जा रहा है। And if I am not wrong somewhere around 12 to 13 percent eighteen sixteen से हम लोग यहाँ पे जो नीचे फिसले हैं, अप्रॉक्सीमेटली 12 से 13 परसेंट की गिरावट हो रही है। सो दोस्तों, ये जो फिलहाल का जो माहौल है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि रिटेल इन्वेस्टर डर जाते हैं, बड़े इन्वेस्टर कोई फर्क नहीं पड़ता उनको। क्यों? तो अभी आप लोगों को इस वीडियो से इसका अंदाजा आ जाएगा। दोस्तों, मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया है कि मार्केट जो गिरता है, राइट, ये कोई फर्स्ट टाइम तो ऐसा हुआ नहीं है कि पहली बार हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। सो, यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया, those who do not remember the past are condemn to repeat it. मतलब जो इतिहास के ऊपर यहाँ पे भरोसा नहीं रखता या फिर इतिहास को भूल जाता है, फिर वो ऐसी चीज़ें वापस होगी उसके ऊपर भी भरोसा नहीं रखता है। मतलब क्या है, उसका कहने का मतलब एक ही होता है कि इतिहास में ऐसा हुआ ना तो वापस नहीं होगा। पर दोस्तों हकीकत यह है, हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम लोग इतिहास याद ही नहीं रखते। सो, इतिहास में भी दोस्तों मार्केट लगभग 9 से 10 बार CRASH हुआ है, वो अभी मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा और देख लेना, उसके बावजूद हम लोग टॉप लेवल पे हैं। अभी ये वीडियो देखने के बाद भी अगर आपका कॉन्फिडेंस नहीं है मार्केट के प्रति तो फिर बहुत ही मुश्किल है, राइट। मैं इंडेक्स को पकड़ कर ही बोलना चाहूँगा, तो आप लोग देख सकते हैं, देख, देखिए दोस्तों, यहाँ पे मार्केट का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न मैंने ओपन किया है। सो, जब से स्टार्ट लिया है तब से लेके अभी तक कितने रिटर्न बन रहे हैं आप देख सकते हैं, 1700% के रिटर्न। क्या ये रिटर्न एक दिन में बने? सर बिल्कुल भी नहीं, हमें भी पता है। ये देखो यहाँ पे ही हम लोग को गिरावटें देखने को मिल रही है, यहाँ पे देखने को मिल रही है, यहाँ पे देखने को मिल रही है, यहाँ पे भी है। सो चलिए वही चीज़ें अभी भी आप लोगों को थोड़ा सा याद दिलाना चाहूँगा। आ जाते हैं, कहाँ पे आ जाते हैं? 2000 से लेकर 2003, ये देखिए मैंने अंडरलाइन किया है, फेब 2000 से लेकर अप्रैल 2003 तक मार्केट 42% CRASH हुआ था दोस्तों। हाउ मच? 42%। देखिए तभी की सिचुएशन अलग थी, 2000 में इंडिया और 2022 का इंडिया, इसमें आकाश पाताल का अंतर है। एंड आकाश पाताल in the sense of positivity के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ, राइट। सो तभी की अगर हम लोग बात करें 42% की गिरावट थी, क्या मार्केट खत्म हुआ? एक बार जस्ट बोल देना 2003 में क्या खत्म हुआ मार्केट? सर बिल्कुल भी नहीं, आज हम लोग टॉप लेवल पे। चलो एक बार तो हो जाता है, चलो आ जाते हैं नेक्स्ट इसमें। देखिए मार्केट उसके बाद रिकवर भी किया, रिकवर करने के बाद क्या डायरेक्टली टॉप पे आया? बिल्कुल भी नहीं। उसके बाद वापस एक बार मार्केट 18% गिरा। कब देखो डेट लिखा है, अप्रैल 2006 से लेके जुलाई 2006। ओ माय गॉड, अप्रैल मई जून जुलाई, हार्डली 4 मंथ रफली अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, अप्रैल मई जून जुलाई, 4 महीने में दोस्तों 18%, पॉइंट टू बी नोटेड। अभी का जो मार्केट गिरा है ना वो केवल 12 से 13% गिरा है और बहुत सारे लोगों की हालत खराब हो गई है, राइट। हम मुझे पता है कि मार्केट के इंडेक्स को देख के हम लोग इंडिविजुअली स्टॉक्स को यहाँ पे जज नहीं कर सकते, बट एक ओवरव्यू समझिए मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। सो 18% मार्केट गिरा था चार महीने के अंदर, मार्केट खत्म होना चाहिए था, क्या खत्म हुआ? बिल्कुल भी नहीं। उस वक्त की परिस्थिति वैसी थी, स्थिति वैसी थी, ठीक है, बाद में कमबैक हो गया, आप देख सकते हो यहाँ पे। फिर वापस बाजार 11% गिरा, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए 2007 से लेके वापस हम लोग कह सकते हैं जैन से लेके मार्च तक तीन महीने में वापस बाजार 11%। और उस वक्त की बात करें दोस्तों तो 10% बहुत ज़्यादा होता था। अभी तो हम लोग कह सकते हैं लिक्विडिटी बहुत कुछ है, लोगों के पास पैसा है, म्यूचुअल फंड पैसा लगा रहा है, दबा कर लगा रहा है, फॉरेन इन्वेस्टर भी इंडिया को बहुत ही अच्छी तरीके से इन्वेस्टमेंट के नज़रिए से यहाँ पे देखते हैं, वो टेम्परेरी प्लस माइनस चलता रहता है। सो देखिए आप लोगों के सामने दोस्तों 2007 का डेटा कितना गिरा था, 11%, खत्म होना चाहिए था, खत्म हुआ नहीं सर। आप देख सकते हैं 2008 में जबरदस्त तेजी है और उसके बाद इतिहास, बहुत बड़ा इतिहास बना, 60% CRASH. कब? लेमन ब्रदर्स, आप सभी लोगों को पता है बैंक डूब गई विदेश में और हमारा मार्केट 60% गिरा रफली। आप देख सकते हैं, देखिए मैंने परसेंटेज निकाले, अगर आप एग्जैक्टली कैलकुलेट करोगे तो आपको 65% से भी ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। 60% बाजार टूटना, अंदाजा लगाकर देखिए इंडिविजुअल स्टॉक्स की हालत क्या हो चुकी होगी। जस्ट इमेजिन, एक बार सोच के देख लेना कि अभी बाजार बारह पंद्रह परसेंट, बारह तेरह परसेंट गिरा है, तभी साठ परसेंट गिरा तो PORTFOLIO की तो बैंड बजी होगी ना। बट क्या मार्केट खत्म हुआ? बिल्कुल भी नहीं। हाँ, उस टाइम की परिस्थिति वैसी थी, एग्री, बट बाद में आप देख सकते हो, मैं इन्वेस्टमेंट के हिसाब से बात कर रहा हूँ। देखिए ट्रेडर्स की अपनी रणनीति अलग होती है, मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूँ। कौन सा बैंक हमारा खत्म हो गया? H D F C bank, I C I C bank. I C I C bank adjustment के हिसाब से चालीस रुपये तक आया था, थर्टी एट रुपीज़ खत्म होना चाहिए था, आज आठ सौ पे, सात सौ, आठ सौ, साढ़े सात सौ, समवेयर अराउंड। सो ये चीज़ें हम लोगों को समझनी होती है दोस्तों, कोई दी एंड नहीं होता है, राइट। एंड अभी के तो बाजार मतलब ऐसा बहुत बार हम लोगों ने देख लिया इन्फ्लेशन जैसी चीज़ें। देखिए सिक्सटी परसेंट गिरने के बावजूद आज भी हम लोग टॉप पे है। और दोस्तों आपको पता है इस वक्त ना बोला जाता था कि साठ परसेंट ये जो रिकवरी हुई है, मतलब ऐसी गिरावट बस आगे कभी हम लोग देख नहीं पाएंगे। सिक्सटी परसेंट इतना ज़बरदस्त कभी नहीं गिरेगा। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें, बाजार रिकवर हुआ एंड आप देख सकते हैं दो हज़ार दस ग्यारह में वापस बीस परसेंट गिरा। अगेन पॉइंट नोट करवाना चाहूँगा, याद दिलाना चाहूँगा, अभी का मार्केट सिर्फ बारह से तेरह परसेंट गिरा है, तभी बीस परसेंट गिरा था, निकल जाना चाहिए था, राइट। कमजोर दिल वाले निकल जाते हैं, हम लोग क्या कर सकते हैं, राइट। क्या मार्केट खत्म हुआ? आपको भी पता है मार्केट खत्म नहीं हुआ। चलो थोड़ा और आगे जाते हैं, और एक बार उन्नीस से बीस परसेंट गिरा, कभी की बात है, दो हज़ार पंद्रह सोलह में गिरा था, तभी भी CRASH हुआ था। ये देखिए गिरावट तो है, बीस परसेंट मार्केट गिरना, क्या खत्म हुआ? बिल्कुल भी नहीं, वापस कमबैक हम लोगों को देखने को मिला। देन अगर हम लोग आगे आए, yes Covid forty percent, in fact fifty percent भी आपको देखने को मिलेगा। मैंने तो एक जस्ट ओवरव्यू आप लोगों को यहाँ पे बता दिया है। कोविड के वक्त भी बाजार गिरा था कि नहीं गिरा था? भयंकर CRASH, लोअर सर्किट लगा, और क्या चाहिए, लोअर सर्किट लगा। अभी तो पूरी दुनिया खत्म होने वाली, सब कुछ बर्बाद, ये वो ऐसा वैसा। बताइए मुझे, क्या हम लोग खत्म हो गए? साढ़े सात से सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के करीब बाजार आया था, बताओ मुझे क्या हम लोग खत्म हो गए? आज सोलह हज़ार दो सौ पे है, सोलह हज़ार दो सौ पे, राइट। सात हज़ार छः सौ का डबल भी करोगे तो समवेयर अराउंड पंद्रह के रेंज में आएगा। स्टिल हम लोग उससे भी ज़्यादा चल रहे हैं। सो जिन्होंने ये CRASH में फ़ायदा उठाया, ये कौन उठा सकता है फ़ायदा? जिनको हिस्ट्री पता है कि इतिहास में ऐसी चीज़ें बहुत बार हो चुकी है, आगे भी होगी। आपको क्या लगता है दो हज़ार बाईस चल रहा है, दो हज़ार तेईस, चौबीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस मक्खन रहेंगे, बाजार में कुछ गिरावट नहीं रहेगी?
ऐसा बिल्कुल भी होने वाला नहीं है। ज़बरदस्त प्रेशर रहेगा और उसी के बीच में बाजार आगे बढ़ता रहता है दोस्तों, राइट। ये चीज़ अगर आपको फॉर्मूला अगर समझ में आ गया कि बाजार गिरता है बट रिकवर करेगा ही दोस्तों, अगर मार्केट ही रिकवर नहीं किया तो इकोनॉमी डूब गई, और क्या बोलने का। तो ये चीज़ें समझनी है। देन दोस्तों अभी के गिरावट की बात करिए, देखिए आपके हिसाब ने कितना है, लगभग 12% गिरा है, डेट भी देख सकते हो। सो अभी 12% से ही लोग इतना डर गए, मतलब जैसे मैंने कहा कि इंडिविजुअली Stock अलग-अलग PORTFOLIO में हो सकते हैं, मार्केट कैपिटलाइजेशन की सबसे बड़े एक ओवरव्यू समझो। क्या मार्केट खत्म हो गया? इसके पहले 8 बार मैंने आप लोगों को ये एग्जांपल दिखाया और 12% से ज़्यादा ही गिरा था मार्केट, तो मार्केट तो खत्म होना चाहिए। तो ऐसा तो बिल्कुल होने वाला नहीं है दोस्तों। यही चीज़ चिल्ला चिल्ला कर गला फाड़ फाड़ कर मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो गिरावट है इसका फ़ायदा उठाओ, बाद में सब कुछ मार्केट जाएगा 17 18 19 20 जाएगा, वापस भीड़ आ जाएगी। सो हमेशा रिटेल इन्वेस्टर तो उल्टा ही करते हैं। जब Warren Buffet जी ने बोला कि बाकी लोग डर रहे हैं, अभी बाजार में डर है ना, तो ग्रेडी बन जाओ। कौन बन रहा है ग्रेडी? कोई नहीं बन रहा है, राइट। एंड जब बोलते हैं कि बाजार में हम लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए, मतलब लालची बन रहे हैं, राइट। सो पूरा उल्टा समीकरण हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड अगेन कहना चाहूँगा, आज तक कोई भी पैदा नहीं हुआ जो मार्केट का टॉप और बॉटम फाइंड कर सके। अगर ऐसा होता तो आप लोगों को कोई ना कोई बता देता कि देखिए मार्केट आज 7600 तो CRASH हुआ है कोविड के इसमें, खरीद लो करके, अभी रिकवर होगा। बिल्कुल भी नहीं। इनफैक्ट 7600 का वापस 10,000 और 12,000 हुआ ना, ये बताया जा रहा था ये रैली फेक है करके, राइट। वापस मार्केट 6000 आएगा, वो कहाँ पे चला गया पूरी दुनिया ने देख लिया। तो ये किसी को भी नहीं पता होता, इंक्लूडिंग मी। तो किसी को भी बेवजह कमेंट सेक्शन में पूछते मत बैठना दोस्तों, मैं बार बार आप लोगों को बता रहा हूँ। सो ये चीज़ें आप लोगों को पता होना चाहिए। एंड ये सिर्फ क्या इक्विटी में चलता है? नहीं, ये हिस्ट्री वाले जो चीज़ है बाकी इसमें भी चलता है। जैसे कि क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल इसके पहले भी 140 बैरल गया था प्रति, मतलब प्रति बैरल की अगर हम लोग बात करें, अ, 140 डॉलर 2008 में, तो खत्म होना चाहिए था। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे भी 100 के करीब आया था। अब और अभी की बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी वापस 100, 120 के आसपास। सो ऐसा कुछ खत्म नहीं होता दोस्तों, इतनी मेहनत से कंपनियां खड़ी रहती है, कितना आसानी से हम लोग बोल देते हैं कि अरे चलो अभी तो कंपनी खत्म हो गई। अरे ये एक्सटर्नल इशू है। अगर आपकी कोई एक्स वाली पेंट की कंपनी है तो वाई वाली पेंट की कंपनी, जेड वाली पेंट की कंपनी है, सभी लोगों के लिए स्थिति समान है। सो ये चीज़ समझनी होता है और इसीलिए मार्केट लीडर ऐसे सिचुएशन में कमाल कर देते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोग ये भी सोचेंगे, सर 2020 जब कोविड हुआ था तभी तो मार्केट 40% गिरा, एंड आपने बताया कि हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ, तो उस वक्त जब कोविड हुआ था तब आपने वीडियो बनाया था इससे रिलेटेड कि मार्केट वापस ज़बरदस्त भागने वाला है। तो दोस्तों आप लोगों को वो वीडियो चाहिए, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुआ था ये वीडियो। तो ये देखिए, क्या भारतीय share market खत्म हो जाएगा, 10 मार्च 2020 को मैंने बनाया था विथ प्रूफ दोस्तों। उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो दूसरा चैनल है SMKC, उस पर आप लोगों को ये वीडियो यहाँ पे मिल जाएगा। उस वीडियो को, ये वीडियो अगर आप देखते हो दोस्तों, इसका मैं लिंक एक काम कर लेता हूँ, ऊपर आई बटन पर भी देने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को देख लेना।
मैंने आप लोगों को तभी भी हिस्ट्री निकाल कर बताई थी कि कोविड जैसे वायरसेस इसके पहले भी पाँच दस गुना आ चुके हैं और मार्केट भयंकर गिरा है एंड उसके बाद मार्केट में भयंकर बुल रन भी आया है। अगर झूठ लगता है इस वीडियो को एक बार जाकर देख लेना। और ऐसी बात नहीं थी कि मार्केट सब कुछ नॉर्मल था, पैनिक वाला सिचुएशन था तभी ये वीडियो बनाया था। सो, आप चाहो तो इस वीडियो को देख लेना। और जैसे मैंने कहा कि इस वीडियो को अगर आप देखते हो तो उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जस्ट चाहो तो येस लिख सकते हो, तो मुझे भी पता चलेगा कि कितने लोग हकीकत में ये सारी चीज़ें जो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है, राइट, उसका एक्चुअल में फ़ायदा उठा रहे हैं, राइट। देख लेना एक बार ये वीडियो को पूरा देख लेना तो आपको समझ में आएगा कि हिस्ट्री में जो चीज़ें होती है दोस्तों, हाँ थोड़ा उन्नीस बीस हो सकता है, राइट, बट मार्केट कभी खत्म नहीं होता है। सिर्फ एक प्रॉब्लम होती है, पता है रिटेल इन्वेस्टर के प्रॉब्लम क्या है, सर चलो मान लेता हूँ मार्केट कम बैक करेगा, कब तक करेगा, यही सबसे जहरीला सवाल है। कभी करेगा ये किसी को नहीं पता। अगर मुझे पता है कि मार्केट अगस्त या फिर अक्टूबर तक भाग जाएगा तो ऑब्वियसली मैं अगस्त के पहले ही आखिरी क्षण पे जाके बाय करूंगा। तो ये किसी को नहीं पता होता, यही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ दोस्तों। मार्केट अनसर्टन है, बहुत सारे फैक्टर्स रहते हैं यहाँ पे, तो ये चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पे समझनी होती है। सो, आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो से बहुत सारा नॉलेज यहाँ पे मिलेगा और आ-, आपका डर थोड़ा बहुत तो यहाँ पे कम हो गया होगा। जरूर इस वीडियो को देख लेना, आपका डर और भी यहाँ पे कम हो जाएगा। और देख लेना कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी इस वीडियो में मैंने बताई थी, कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, इन्वेस्ट करके रखो, भविष्य में मुझे याद करोगे, राइट। जिन्होंने फायदा उठाया अच्छा खासा रिटर्न मिले। और आज भी मैं कह रहा हूँ कि आज मार्केट गिर रहा है ना, ठीक है, टाइमिंग मुझे नहीं पता कि कब तक रिकवर होगा, आप अच्छे कंपनीज में जाल बिछा कर रख दो, इन्वेस्ट करके रख दो, जिस दिन भागेगा ना उस दिन फिर बेवजह आ जाते हैं, सर अभी खरीदना ठीक है, अभी तो वो 150% भाग गया, चाहे फिर वो आई ई एक्स हो, I R C T C हो, फाइन ऑर्गेनिक हो, सब में यही चीज़ें चलती है। सो रिटेल इन्वेस्टर ने ये चीज़ें सुधारनी है दोस्तों। आज अच्छे अच्छे Stock आपको सस्ते दाम में, एक्सटर्नल इशू के कारण सस्ते दाम में मिल रहे हैं, फायदा उठाओ, लॉन्ग टर्म में आपको कमाल के रिटर्न्स जरूर मिलेंगे। सो जितना हो सके मैंने आप लोगों के लिए वीडियो यहाँ पे बनाया। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, दोस्तों के साथ शेयर करना, एंड फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करके ऑल भी जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।